Congress में देखिए अलग अलग धड़े हैं जिसको आप कहते हैं आंतरिक लोकतंत्र है, एसआर के गुट, जिसमें से हालांकि किरण कम हो गई हैं, बीरेंद्र सिंह भी आ गए हैं, चूंकि एक धड़ा उनका भी माना जा रहा है। तो क्या कैप्टन अजय यादव, राव चिरंजीव, उनका परिवार किसी धड़े किसी गुट में आता है?
देखिए, हम Congress पार्टी के साथ हैं, लगातार Congress पार्टी के लिए काम किया है। मैंने अपनी राजनीति की शुरुआत 2007 में करी थी। 2010 में प्रदेश अध्यक्ष पार्टी ने बनाया युवा का, फिर मुझे युवा Congress में काम करने का, का मौका मिला। अब मैं राष्ट्रीय Congress के अंदर सचिव के रूप में काम कर रहा हूं। तो हमें बहुत कुछ पार्टी ने दिया है। मेरी ये सोच है, Congress पार्टी में कोई भी है उसको अपने निजी स्वार्थ को पीछे रखते हुए Congress पार्टी को सबसे आगे रखना चाहिए। हमारे नेता मल्लिकार्जुन खड़गे जी हैं जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, सोनिया गांधी जी हैं, राहुल गांधी जी हैं, उनका जो मत है वो हम सबका मत है।
हम्म।
Congress पार्टी के अंदर हरियाणा में हमारे नेता बहुत सारे हैं, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, उदय भान जी हैं, मेरे पिता हैं, और भी बहुत सारे नेता हैं जो अपने रूप में काम कर रहे हैं Congress पार्टी को मजबूत करने के लिए।
हरियाणा में आपके नेता कौन है? आपकी बात हम्म।
शैलजा जी हमारे मजबूत नेता हैं, बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो Congress पार्टी के अंदर मिलके काम कर रहे हैं। और मुझे लगता है हम सब लोगों की कोशिश ही होनी चाहिए कि हम Congress पार्टी को मजबूत करें।
Congress के अंदर भी कुछ लोग बोलते हैं, Congress के बाहर भी बोलते हैं कि Congress पिता-पुत्र की पार्टी हो गई है।
ये लोगों का अपना मत हो सकता है, मैं उससे बिल्कुल स्वीकार नहीं करता। जिसको Congress पार्टी ने विपक्ष का नेता बना दिया, जिसको पार्टी ने प्रदेश अध्यक्ष बना दिया, जिसको हमारा प्रभारी बना दिया, उसके रूप में काम करना चाहिए। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है हर पार्टी की एक जिसको जो पावर दे दी है उसके साथ काम करना चाहिए।